दोस्तों, इस वीडियो में ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय द्वारा जारी किया गया प्रथम लिस्ट में हो रही आपकी सभी समस्याओं का समाधान के बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि हमने इस पे वीडियो ऑलरेडी बनाया है, वो वीडियो आपने देखकर डाउनलोड जरूर किया होगा। इसमें देखेंगे लगभग स्टूडेंट का कई सारे कमेंट है और सबका कमेंट अलग-अलग भी है, लेकिन बहुत सारे कमेंट ऐसा है जो कॉमन है, जिसके बारे में जानना स्टूडेंट को बेहद ज़रूरी है। वो लगातार कमेंट करते हैं और परेशान भी है। वीडियो को अगर आप पूरा देखते हैं, यकीन मानिए आपका कोई भी समस्या नहीं बचेगा। इस पार्ट वन आपकी जो एडमिशन है, अब तो पार्ट वन रही नहीं, यह सेमेस्टर हो गई, तो इसमें आप कैसे नामांकन लेंगे जिनको, जैसे यहाँ पर बच्चा पूछ रहा है कि सर अगर हमें कॉलेज चेंज करवाना है तो क्या करना होगा। देखिए यहाँ पर यह भी बच्चा का वही कमेंट है जो है कि भैया कॉलेज चेंज करना है तो कैसे होगा, प्लीज़ बताएं। बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि डायरेक्ट नाम कैसे देखें, सिलेक्शन लिस्ट के बिना मेरा नामांकन कैसे होगा, सिलेक्शन लिस्ट कब आएगा। इसके अलावा देखेंगे इनका कहना है कि मेरे को जो कॉलेज चाहिए था वो प्रथम लिस्ट में नहीं मिला है तो क्या करें। ऐसे तमाम जो है समस्याएं हैं स्टूडेंट के, जो कि हमने एक चार्ट बनाया है और आपके द्वारा पूछे गए तमाम प्रश्नों को इसमें ऐड किया, जो कॉमन सा प्रश्न है और जिसके बारे में आपको जानना जरूरी है। जैसे समस्या स्टूडेंट का क्या है, प्रथम चयन सूची में नाम नहीं है तो क्या करना है उनको, वेटिंग लिस्ट क्या है और वेटिंग लिस्ट कैसे उसे देखना है और वेटिंग लिस्ट का मतलब क्या है उसकी जानकारी हम बताएंगे। साथ ही साथ कॉलेज पसंद नहीं है, कॉलेज आपको कैसे बदलनी है उसकी जानकारी देंगे। सिलेक्शन लेटर कैसे डाउनलोड करनी है उसकी जानकारी देंगे। सेकंड merit list कब आएगी उसकी जानकारी देंगे। नामांकन आप लेंगे तो क्या क्या डॉक्यूमेंट देने होंगे उसकी जानकारी देंगे। नामांकन के लिए कितने शुल्क आपको देने होंगे उसकी जानकारी देंगे। जिन कैंडिडेट का अगर लिस्ट में नाम नहीं आया है, चाहे वो वेटिंग लिस्ट हो चाहे वो प्रथम लिस्ट हो, दोनों में नाम नहीं है तो वैसे बच्चों का नामांकन कैसे होगा, और जानेंगे स्पोर्ट एडमिशन के बारे में भी। तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करेंगे। अगर आपके मन में भी इस प्रकार के कोई प्रश्न है और आपकी समस्या है तो उसका समाधान इस वीडियो में मिलने जा रहा है। यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न है कि प्रथम चयन सूची जो जारी हुआ है उसमें नाम नहीं है, तो अभी तक अगर प्रथम चयन सूची नाम नहीं देखा है तो देखने के लिए आपको गूगल में टाइप करना है online update STM first website मिलेगा, जिसको ओपन करना है। नीचे आना है, रिजल्ट वाले सेक्शन में मिले जाएगा आपको यहाँ पर lnmu ug 1st merit list, जिस पर क्लिक करना है और नीचे आएंगे तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में हमने लिंक दिया है merit list डाउनलोड करने का। इंपॉर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में डायरेक्ट merit list डाउनलोड करने का आपको लिंक मिलता है। पहले क्या करना है, एक बार इस लिस्ट को चेक करना है। लिस्ट को चेक करने की प्रोसेस हमने बताया है कि आपको क्या करना है, मोबाइल से थ्री लाइन मिलेगा जिस पर क्लिक कर कर क्या करना है, आपको फाइंड वाला बटन पे प्रेस करना है और जो आपका एप्लीकेशन नंबर होगा उस एप्लीकेशन नंबर को क्या करेंगे, कॉपी कर लेना है और यहाँ पर क्या करना है, आपको डालना है। ये एप्लीकेशन नंबर आपने जो ऑनलाइन अप्लाई किया था उसके प्रिंट आउट पे मिलेगा और यहाँ से जब आप चेक करेंगे तो आपका नाम यहाँ पर हाईलाइट हो जाएगा और देखने को मिलेगा कौन से कॉलेज अलॉट है। तो इसी प्रकार आपको नाम देखना है, ऑनर्स पता चल जाएगा। तो ये था। अब जिन बच्चा का अगर मान लीजिए इस लिस्ट में नाम नहीं दिखा रहा तो उनको क्या करना है, ये भी आप में से काफ़ी सारे बच्चों का कमेंट था कि मेरा जो है लिस्ट में नाम नहीं है तो क्या करना है। तो आपको दोबारा काम क्या करना है, एक लिस्ट यहाँ पर जारी किया गया है, वेटिंग लिस्ट। वेटिंग लिस्ट में आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करके इसमें भी नाम आपको देखना है। देखेंगे ये लोडिंग लेगा और इसमें भी वही सिस्टम है, मोबाइल से करेंगे तो थ्री डॉट पर जाकर फाइंड करेंगे और क्या करना, अपना एप्लीकेशन नंबर इसमें डालना है और आपका नाम के सामने ऑटोमेटिक हाईलाइट होगा। और यहाँ पर देखिए आपने जो कॉलेज का प्रेफरेंस दिया होगा वो सभी कॉलेज का यहाँ पर देखिए आपका प्रेफरेंस मिलता है कि एक में कौन दिए थे, दो में कौन दिए थे, तीन में कौन दिए थे, चार में कौन दिए थे। अब आपको यहाँ पर देखिए जो प्रेफरेंस इतने सारे दिए हैं, ये वेटिंग वाले स्टूडेंट का कॉलेज कौन सा अलॉट होगा उसकी जानकारी आपको पता चल जाएगी। इसका सिलेक्शन लेटर जब आएगा उसमें कि कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है। तो ये वेटिंग लिस्ट में भी सभी स्टूडेंट का नाम है जिनका अगर फाइनल लिस्ट में यहाँ पर जो डाउनलोड merit list में नाम अगर आपको नहीं मिलता है तो आपको वेटिंग लिस्ट में नाम चेक करना होगा, इसका ध्यान रखिएगा। और वेटिंग लिस्ट में अगर आपका नाम शामिल किया गया है तो आपका नामांकन प्रक्रिया जो होगी यहाँ पर आप देख पाएंगे 8 जुलाई से लेकर 10 जुलाई तक आपको चलने वाली है। तो वेटिंग लिस्ट में जरूर नाम चेक करिए। अब बच्चे का ये भी कमेंट है कि सर अगर मान लीजिए मेरा जो है प्रथम चयन सूची और वेटिंग लिस्ट दोनों में नाम नहीं है तो क्या होगा, और ये वेटिंग लिस्ट क्या है। देखिए वेटिंग लिस्ट पहले समझिए है क्या। बहुत सारे बच्चे का जो प्रथम चयन सूची में नाम दिया गया है, हो सकता है वो बच्चे उस कॉलेज में नामांकन ना कराए या उनको वो स्ट्रीम पसंद ना हो या कोई भी रीजन हो सकता है कॉलेज दूर हो, तो वैसे बच्चों का जो है वेटिंग लिस्ट में जो आपने प्रेफरेंस डाला है, आपको चार प्रेफरेंस दिए गए हैं। अब जिस कॉलेज में जो भी सीटें बचेगी वो सीट आपके लिए अलॉट कर दिया जाएगा, जो जिस अनुसार आप प्रेफरेंस डाले रहेंगे। तो वेटिंग का मतलब यही है कि अभी आपको थोड़ा सा वेट करना है। जो प्रथम चयन सूची में जिसका नाम दे दिया गया है, जिसका कंफर्म नाम है, उसमें से बहुत सारे बच्चे अगर नाम नहीं कराते हैं तो वो वो सीट जो है आपको भी अलॉट हो सकता है, इसलिए वेटिंग लिस्ट जारी किया जाता है। तो यही रीजन है, कोई ये बड़ी समस्या है नहीं वेटिंग लिस्ट का। अगर है तो आपको वेटिंग लिस्ट में नाम तो आपको नामांकन आठ से करानी है और इसका पता चल जाएगा आपको आठ तारीख को ही क्लियर। बच्चे का ये भी कमेंट था कि सर जो है हमें कॉलेज पसंद ही नहीं है, हम चाहते हैं कॉलेज चेंज करना। बहुत सारे बच्चे का कमेंट था कि सर हमें स्ट्रीम चाहते हैं बदलना, तो क्या ऐसा संभव है? तो देखिए ऐसा संभव नहीं है। ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय आपको कॉलेज बदलने का, स्ट्रीम बदलने का कोई मौका देती नहीं है। अब तो कैसे होगा, अगर आपको किसी भी कीमत पर उस कॉलेज में आपको नामांकन नहीं करवानी है तो क्या कर सकते हैं आप? तो इसके लिए एकमात्र आपके पास ऑप्शन बचता है, वो है स्पोर्ट राउंड एडमिशन। अगर आप नामांकन नहीं करा पाते हैं या नहीं लेते हैं जानबूझकर, तो लास्ट में आपको क्या मिलेगा, एक ऑप्शन स्पोर्ट एडमिशन का। स्पोर्ट एडमिशन में जो बच्चे अप्लाई किए होते हैं उन सभी को क्या होता है कि जिस कॉलेज में जो भी संकायक में जो भी सब्जेक्ट में सीटें बचती है उस सीटों पर डायरेक्ट आपको नामांकन होती है, लेकिन इसके लिए आपने ऑनलाइन आवेदन किया होना चाहिए। तो आप ऑलरेडी ऑनलाइन अप्लाई किए हैं तो आप स्पोर्ट एडमिशन में आप कॉलेज बदल सकते हैं, बाकी ऐसे कोई आपको मौका नहीं है। अगर आपको लेना है तो आप जाकर अभी नामांकन लीजिए। स्पोर्ट में ये भी होता है कि आप जो सब्जेक्ट चाह रहे होंगे, जैसे आर्ट में बहुत सारे सब्जेक्ट ऑलरेडी फुल है, क्योंकि आवेदन एक लाख चौरासी हज़ार के करीब इस बार आया है और सबसे अधिक जो है हिस्ट्री में गया है। बच्चे का नामांकन बहुत ज़्यादा ही था, उतना बच्चे का सिलेक्शन भी नहीं हो पाया है। तो ऐसा भी होगा तो स्पोर्ट से पहले कोशिश करें जो मिल चुका है उसमें ही आप जो है नामांकन करवा लें। कॉलेज बदलने की जो है आप उसके लिए रुकेंगे तो लास्ट में आपको समस्या भी हो सकती है। तो बाकी आप देख लीजिए कॉलेज बदलने का वही एक उपाय है स्पोर्ट एडमिशन। अब बच्चे का ये कमेंट था कि सर सिलेक्शन लेटर कैसे डाउनलोड करना है। देखिए सिलेक्शन लेटर डाउनलोड करने के लिए हमने आपको यहाँ पर लिंक उपलब्ध कराया है कि डाउनलोड सिलेक्शन लेटर, जिसके सामने जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक कैंडिडेट लॉगिन का विकल्प मिलता है, जिसमें आप अपना आईडी पासवर्ड को डालकर लॉगिन करेंगे। लेकिन हुआ ये है कि विश्वविद्यालय ने अभी तक जो है आपका सिलेक्शन लेटर जारी ही नहीं किया है। बच्चे कमेंट करते कि सर आप बता दिए नोटिफिकेशन में है जो कैसे डाउनलोड करें, ये तो बताया नहीं स्टूडेंट को, ये बनाते हैं वो बनाते हैं। तो देखिए गलत कमेंट आप बिल्कुल भी ना करें, ये यूनिवर्सिटी की समस्या है। अगर यूनिवर्सिटी आपको बताती है, बताया है कि छात्रों को सिलेक्शन लेटर डाउनलोड करना है आईडी पासवर्ड को डालकर, लेकिन ये नहीं आपको देती है तो ये मेरी कोई समस्या नहीं है, मेरा काम है आप तक अपडेट उपलब्ध कराना। यूनिवर्सिटी अगर आपको दे रही है नहीं दे रही वो हम कुछ कर नहीं सकते। आपके लिए लिंक दे दिए हैं, प्रोसेस बता दिए है कि इस प्रकार आप जाकर यहाँ से लॉगिन कर कर आपको सिलेक्शन लेटर का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन अभी तक नहीं अपलोड हुआ तो इसमें हम कुछ कर नहीं सकते। यही प्रोसेस है, आप चीज़ों को समझिए। और अगर निगेटिव कमेंट करेंगे तो फिर आपको ब्लॉक कर दिया जाएगा। फिर आप जाइएगा जिस चैनल पे आपको वीडियो देखना है देखिएगा, ऐसे स्टूडेंट की ज़रूरत भी नहीं है। अब समझना ज़रूरी है कि बच्चे का ये भी कमेंट था कि सर सेकेंड merit list कब जारी किया जाएगा। जैसा हमें इस बार लग रहा है कि ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय सेकेंड merit list इस बार जारी नहीं करेगी, क्योंकि प्रथम चयन सूची में जिन बच्चे का नाम नहीं है उनका वेटिंग लिस्ट में ऑलरेडी नाम ऐड कर दिया गया है। तो इनका जैसे ही नामांकन खत्म होगा फिर इनका नामांकन स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर अभी जो merit list आई है जिसमें करीब एक लाख तीस हज़ार से भी अधिक बच्चों का जो है नाम जोड़ा गया है, बाकी पचास हज़ार बच्चे का जो नाम है इस वेटिंग लिस्ट में है। तो कुल मिलाकर जितने बच्चों ने अप्लाई किया सबका नाम दे ही दिया है। तो सेकेंड merit list आने की कम ही संभावना है, आपको डायरेक्ट मौका मिल सकती है स्पोर्ट का, या हो सकता है सेकेंड जारी करे तो इसकी जानकारी हम आपको अपडेट कर देंगे। तो ये प्रक्रिया था। बच्चे का कमेंट था कि सर नामांकन हमें लेना है तो डॉक्यूमेंट क्या लगेगा। तो देखिए इसके लिए आपके पास टेंथ का मार्कशीट होनी चाहिए, ट्वेल्थ का मार्कशीट होनी चाहिए, ट्वेल्थ का प्रोविजनल सर्टिफिकेट होनी चाहिए। इसकी सूची जो है हमारे website पे आपको मिल जाएगी।
आपकी जो अलॉटमेंट लेटर होनी चाहिए। अगर अलॉटमेंट लेटर नहीं भी है फिर भी नामांकन होगा। आप क्या करें, ये जो चयन सूची आपकी जारी हुई है जिसमें अगर आपका नाम आता है तो इसको क्या करें, इस प्रकार हाईलाइट करके आप इसको आप प्रिंट निकाल ले उस वाले पेज का, सिर्फ जिस पेज में आपका नाम है। जैसे मान लीजिए एक नंबर पेज में नाम है तो इसको प्रिंट किसी भी दुकान पे जाए, इसको प्रिंट करवा ले और प्रिंट करवाने के बाद आप अपने नाम के सामने जो है इसको थोड़ा सा अंडरलाइन कर दे, जिससे पता चले कि ये आपका नाम है। इससे भी आपका नामांकन हो जाएगा, कोई बड़ी समस्या नहीं है अगर आपका सिलेक्शन लिस्ट डाउनलोड नहीं होता है तो। उसके अलावा आपके कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट है, जाति प्रमाण पत्र है, पासपोर्ट साइज फोटो है, ऑनलाइन आवेदन आपने किया है उसका प्रिंट आउट होनी चाहिए। इन सभी डॉक्यूमेंट को ले जाकर आप नामांकन करवा सकते हैं। और भी कमेंट था कि सर नामांकन जो हम करवाएंगे तो कितना शुल्क देना होगा, तो इसके लिए यूनिवर्सिटी ने ऑलरेडी इसके लिए नोटिफिकेशन रिलीज की है। एडमिशन नोटिफिकेशन में जब आप क्लिक करेंगे तो एक नोटिफिकेशन आएगा, कुल मिलाकर बाईस सौ पचपन रुपये आपको देने होंगे पार्ट, अ, वन के जो फर्स्ट सेमेस्टर में नामांकन के लिए। तो इस प्रकार आपने पूरी डाउट को आपका क्लियर हुआ होगा। जिनका किसी भी लिस्ट में नाम नहीं है तो क्या करें, तो आपको स्पोर्ट राउंड एडमिशन में भाग लेना होगा, या हो सकता है यूनिवर्सिटी सेकेंड merit list जारी करे तो उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। स्पोर्ट एडमिशन क्या होता है? स्पोर्ट एडमिशन का मतलब ये होता है कि आप डायरेक्ट जिस कॉलेज में चाहते हैं नामांकन लेना, कोई भी कॉलेज आपने क्या कौन कॉलेज प्रेफरेंस डाला था उससे कोई मतलब नहीं है। जो कॉलेज में सीटें खाली है बस वो ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय के अंदर में होनी चाहिए और उसमें जाकर आप जो है नामांकन ले सकते हैं। इसमें ये होता है जो कैंडिडेट जैसे पहुंचता है उनका नामांकन पहले होता है, इसमें नंबर बेसिस नहीं देखा जाता है, पहले आओ पहले पाओ के तहत स्पोर्ट एडमिशन होता है। तो जिनका नाम अगर नहीं आया है, कॉलेज बदलना है, उन सभी बच्चों के लिए एक ही उपाय है स्पोर्ट एडमिशन। ये हर हाल में यूनिवर्सिटी आपको इसमें मौका जुलाई लास्ट महीने तक आपको देगी, आप लोग जाकर स्पोर्ट एडमिशन करा सकते हैं। तो मैं उम्मीद करूंगा इतने सारे डाउट आपके जो रहे होंगे उनका डाउट क्लियर हो चुका होगा। अगर फिर भी किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप कमेंट कर सकते हैं। जल्दी एक वीडियो आपको मिलेगी जिसमें हम आपको बताएंगे अगर आप नामांकन कराने जाते हैं तो कॉलेज नामांकन फॉर्म आपको कैसे भरनी है, सब्जेक्ट को कैसे चुननी है, उन सभी पे डिटेल वीडियो जल्द ही उपलब्ध होगी। चैनल को Subscribe कर लीजिए, हर अपडेट आपको मिलेगी। धन्यवाद।